Actually there was a power problem, कोई बात नहीं। तो हम लोग यहाँ से इस लेक्चर का दूसरा पार्ट शुरू करते हैं। तो हम लोगों ने लेक्चर में, पिछले लेक्चर में जो पॉइंट डिस्कस किया था वो आखिरी पॉइंट था फिजिकल कैपिटल के बारे में, जहां हम बातें कर रहे थे ऑर्गेनाइजेशन ऑफ production, कि हमें production के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। पहली चीज़ हम लोगों ने बात की थी land, दूसरी चीज़ थी labour. We were discussing about physical capital, हम लोग पूंजी की बात कर रहे थे। तो पूंजी की बात कर रहे थे तो उसमें क्या-क्या चीज़ें चाहिए होती हैं, what are the items that come under physical capital, कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं। So the first thing is tools, machines, buildings. Tools and machines range from very simple tools such as farmers plow to sophisticated machines such as generators, turbines, computer, etc. Tools, machines, buildings can be used in production over many years and are called fixed capital. तो बच्चों ऐसा है कि फिजिकल कैपिटल में जो पहली चीज़ जिन्हें हम गिन सकते हैं वो है टूल्स, मशीन, बिल्डिंग्स। सीधे-सीधे शब्दों में कहें तो टूल्स का मतलब होगा औजार, मशीन्स वो मशीन्स होंगी, मशीनरीज होंगी जिसके जरिए हम production का काम करेंगे। And we will need a campus, we will need a building also. हमें एक, एक production एरिया की ज़रूरत तो होगी ना, जिसके ऊपर में छत होनी चाहिए, दीवारें होनी चाहिए, जिस बंद एरिया में हम लोग काम करेंगे वहाँ पर वो फैक्ट्री के वर्कर्स के लिए भी काम करने की जगह होगी। There will be administrative section also, जहाँ पर ऑफिसर्स लोग बैठेंगे, लिखा पढ़ी का काम होगा। तो अगर हम बात करते हैं टूल्स और मशीन्स का, तो वो वहाँ पर सिंपल टूल्स में जैसे कि किसानों के लिए जो हल होते हैं, ट्रैक्टर्स होते हैं, कुदाल होते हैं, फावड़ा होता है, खुरपियाँ होती हैं, इन्हें भी हमें लेना पड़ेगा टूल्स में। और इसके साथ साथ में बड़ी मशीनें जैसे कि जनरेटर, टरबाइन, कंप्यूटर, इन्हें भी गिनेंगे हम, है ना। Tools, machines, buildings can be used in production over many years. और चूंकि ये जो औजार हैं, ये जो मशीन है और ये जो बिल्डिंग है, ये एक बार खरीदने के बाद कई सालों तक production के काम आएंगे। So that is why these are called fixed capital, इसीलिए हम इसे फिक्स्ड कैपिटल कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो हम लोग फिजिकल कैपिटल में गिनते हैं, अगला पॉइंट है raw materials and money in hand. तो कहीं भी production करने के लिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए हमें रॉ मटेरियल, कच्चे माल की जरूरत होती है। And we will require working capital also. Daily expenses को मीट करने के लिए हमें वर्किंग कैपिटल की भी जरूरत होती है, जिसे यहाँ पर मनी इन हैंड कहा गया है।
Production requires a variety of raw materials such as the yarn used by the weaver and the clay used by the potter. अगर हम लोकल एग्जाम्पल की बात करें तो production में बहुत सारे कच्चे माल की ज़रूरत होती है। जैसे कोई अगर चीनी मिल है तो उसे गन्ने की ज़रूरत होगी। अगर कोई कारखाना ऐसा है जहाँ पर बुनाई का, कपड़े बनाने का काम होता है, तो वहाँ पर वीवर को, जुलाहे को, बुनकर को क्या चाहिए? यार्न चाहिए, है ना। और अगर वहाँ पर पॉटरी का काम होता है तो मिट्टी चाहिए। And also some money is always required during production to make payments and buy other necessary items. और रुपये पैसे की ज़रूरत तो होती ही है कि production में कई सारे ऐसे काम होते हैं जहाँ पर हमें नेसेसरी आइटम्स को परचेज करने के लिए, सर्विसेज को हायर करने के लिए we will have to pay for that, उसकी कीमत चुकानी होगी and we will require money for that. So raw materials and money in hand are called working capital. तो ये जो कच्चा माल है और जो हमें पैसा चाहिए डेली एक्सपेंसेस को मीट आउट करने के लिए, उसे हम वर्किंग कैपिटल कहते हैं। Unlike tools, machines and buildings, these are used in up, used up in production. There is a fourth requirement too. हम लोगों को production के लिए एक चौथी जरूरत भी होती है, वो क्या है? You will need knowledge and enterprise to be able to put together land, labour and physical capital and produce an output either to use yourself और to sell in the market. जो चौथी चीज है वो किसी भी production यूनिट को रन करने के लिए हमें जानकारी चाहिए। We will need the technology, एक मैन पावर फोर्स भी चाहिए होगा यहाँ पे। आ, यहाँ पर इंटरप्राइज का मतलब है कि सीनियर ऑफिसर्स, मैनेजमेंट टीम की बात हो रही है, ठीक है। तो ये जो जानकारी है, टेक्नोलॉजी है, एंटरप्राइज है, इसको हम land, labour और फिजिकल कैपिटल के साथ में यूटिलाइज करके we can produce an output. हम लोग आ, कुछ चीज़ों का production कर सकते हैं जिसे हम खुद के लिए इस्तेमाल करें या फिर मार्केट में बेचेंगे। So these days is called human capital. We shall learn more about human capital in the next chapter. Next chapter. तो ये जो बात है, ये जो चौथी ज़रूरत है जहाँ पर हम लोगों ने बात की नॉलेज की, इंटरप्राइज की, तो हमें स्किल्ड labour चाहिए, हमें टैलेंटेड लोग चाहिए, हमें टैलेंटमेंट, टैलेंटेड लोग चाहिए मैनेजमेंट बॉडी में, मैनेजमेंट कमेटी में, जो इस इंटरप्राइज को, जो इस ऑर्गेनाइजेशन को, जो इस production यूनिट को चलाएँगे, रन करेंगे। और इसी को हम कहते हैं ह्यूमन कैपिटल या ह्यूमन रिसोर्स भी कह सकते हैं। ह्यूमन कैपिटल के बारे में डिटेल में हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। तो यहाँ मैं एक छोटा सा पिक्चर देख रहा हूँ, पिक्चर 1.2 में आ, there are labours, There are staffs which are working with machines. तो ये एक फैक्ट्री है और मुझे लगता है ये कपड़ा बुनने वाली फैक्ट्री है, कपड़ा बनाने की, जहाँ पर labour मशीन्स के साथ में काम कर रहे हैं। Every production is organized by combining land, labour, physical capital and human capital, which are known as factors of production. तो किसी भी production यूनिट को चलने, चलाने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत होगी? हमें land चाहिए होगा, labour चाहिए होगा, फिजिकल कैपिटल और ह्यूमन कैपिटल, ज़मीन, काम करने वाले लोग, पूंजी चाहिए होगा और साथ-साथ में एक मैनेजमेंट टीम भी चाहिए होगी। All these things are known as factors of production. अगर इसमें से किसी भी एक चीज़ की कमी होगी तो हमारा production इंटरप्ट हो सकता है, रुक सकता है। So as we read through the story of Palampur, we will learn more about the first three factors of production. For convenience, we will refer to the physical capital as the capital in this chapter. तो जैसे जैसे हम लोग पालमपुर गांव की कहानी पढ़ेंगे, उसके बारे में बातें करेंगे, तो हम लोग ज़्यादातर समय पहले तीन फैक्टर पर, land, labour और फिजिकल कैपिटल, इसी पर बातें करेंगे। फिजिकल कैपिटल को हम लोगों ने दो हिस्से में बांटा था, फिक्स्ड कैपिटल और वर्किंग कैपिटल। लेकिन यहाँ पर जब भी हम पालमपुर की बात करेंगे, हम लोग फिजिकल कैपिटल को कैपिटल ही कहेंगे। ओके, तो अब फिर से वापस आते हैं हम लोग थ्योरी की दुनिया से प्रैक्टिकल की दुनिया में। मेरा कहने का मतलब है कि अब हम लोग वापस पालमपुर गांव के बारे में बातें करते हैं। Land is fixed. तो जो पहली चीज है, पहला फैक्टर है production में, वो क्या है? land. तो जमीन जो है वो फिक्स्ड है, हम उसे बढ़ा नहीं सकते, अलबत्ता वो घट जरूर सकती है, आ, लेकिन बढ़ा नहीं सकते। So farming is the main production activity in Palampur. 75% of the people who are working are dependent on farming for their livelihood. They could be farmers or farm laborers. The well-being of these people is closely related to the production on the farms. तो पालमपुर गांव में उत्पादन का जो मुख्य काम है वो क्या है? वो है खेती करना। 75% लोग जो हैं वो या तो खेती पर ही डिपेंड करते हैं, पूरी तरह से वो खेती पर ही अपनी जीविका चलाने के लिए डिपेंड करते हैं। They could be farmers और फार्म लेबरर्स। और ये लोग कौन हो सकते हैं? ये या तो खुद किसान हो सकते हैं या बड़े-बड़े किसानों के खेतों में काम करने वाले खेतीहर मजदूर हो सकते हैं।
और इन सब लोगों की जो जीविका है, लाइफ स्टाइल है, लिविंग स्टैंडर्ड है, वो पूरी तरह से इस बात पर डिपेंड है कि पालमपुर में खेती कैसी हो रही है, वहाँ पर production कैसा हो रहा है उनके खेतों में। But remember that there is a basic constant in raising farm production. Land area under cultivation is particularly fixed and it is practically fixed. तो क्या ध्यान देने वाली बात है? तो ध्यान देने वाली बात ये है कि production में जो सबसे बेसिक कांस्टेंट है, मुख्य तत्व है, वो क्या है? खेती की जमीन। और ये जो खेती की जमीन है वो तो बंधी बंधाई है, उसे हम बढ़ा नहीं सकते, क्योंकि एक गांव का जो एरिया है, मैक्सिमम कल्टीवेबल land, खेती की जमीन उतनी ही हो सकती है जितनी उस गांव का एरिया है। हालांकि जब उस गांव के एरिया की बात करेंगे तो लोगों को रहने के लिए घर भी चाहिए, स्कूल भी चाहिए, कुछ और भी आ, सोशल सेटअप होते हैं, उनके लिए भी land की ज़रूरत पड़ेगी। तो इन सारी चीज़ों को काटने के बाद, एडजस्ट करने के बाद जो जगह बचेगी that will be cultivable land of the village, जहाँ पर खेती हो सकती है और ये खेती की ज़मीन फिक्स्ड होगी। So since 1960 in Palampur there has been no expansion in land area under cultivation. तो ये एक इम्पॉर्टेंट बात बताई जा रही है कि 1960 ईस्वी के बाद से पालमपुर में खेती की ज़मीन में, कल्टीवेबल land में कोई वृद्धि नहीं हो रही है। इसका मतलब ये है कि उससे पहले उस गांव में ज़मीन ज़्यादा थी और खेती कम जगह पर होती थी। Now there is a saturation point. अब वहाँ पर जो ज़मीनें मौजूद थीं उसमें से ज़्यादातर हिस्से में खेती का काम शुरू किया जा चुका है। So now there is no more scope of expansion for cultivable land. अब वहाँ पर खेती की ज़मीन बढ़ाने का ऑप्शन नहीं है। So by then some of the waste lands in the village had been converted into cultivable land. तो ऐसा भी हुआ है कि गांव में कुछ ऐसी जगह थी जो जिसे खाली कह सकते हैं, पड़ती पड़ा हुआ कह सकते हैं, वेस्ट लैंड, उसको भी लोगों ने अपनी मेहनत से खेती लायक ज़मीन में कन्वर्ट कर लिया है। There exist no further scope to increase farm production by bringing new land under cultivation. अब उस गांव की ज़मीन बढ़ाई तो नहीं जा सकती ना, तो इसीलिए अब वहाँ पर और कल्टीवेबल land बढ़ाने की जगह है ही नहीं। मैं यहाँ पर बॉक्स में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट देख रहा हूँ, you must know about it. The standard unit of measuring land is hectare. Though in the villages you may find land area being discussed in local units such as bigha, guintha, etc.
तो यहाँ पर बच्चों बात किस चीज़ के बारे में है? वो बात इस बारे में है कि अगर जब भी हम ज़मीन की बात करते हैं, उसके एरिया की बात करते हैं, तो इसको मेजर करने का, मापने का जो स्टैंडर्ड यूनिट है वो हेक्टेयर है। लेकिन जब कभी भी आप गांव में जाओगे तो वहाँ पर आप तरह तरह की बातें सुनोगे। जब लोकल यूनिट की बात होती है खेती की, ज़मीन के एरिया की, तो वो कहते हैं कि मेरे पास इतनी बीघा ज़मीन है, इतना कट्ठा ज़मीन है, इतना गुंठा ज़मीन है, इतना धूर ज़मीन है, इतना डिसमल है, ऐसे कहते हैं। One hectare equals the area of a square with one side measuring hundred meters. तो आपके मन में भी दिलचस्पी होगी ना, you may have curiosity about hectare. What is the size of hectare, one hectare land. तो एक हेक्टेयर land, एक हेक्टेयर जमीन जो होती है वो 100 मीटर चौड़ी और 100 मीटर लंबी हो सकती है। Excuse me. So can you compare the area of 1 hectare field with the area of your school ground? So you have to think it about. आपको सोचना है कि आप जिस स्कूल में पढ़ते हो क्या उसका एरिया जो है वो, उसका जो मैदान है वो एक हेक्टेयर के बराबर है या नहीं है, चेक करके देखना। So now we are coming to the next point. Uh, is there a way one can grow more from the same land? तो भाई बात उठती है production बढ़ाने की, उत्पादन बढ़ाने की। तो हम लोगों ने देख लिया कि we cannot increase the area of cultivable land, खेती की ज़मीन को हम नहीं बढ़ा सकते, वो एक सैचुरेशन पॉइंट पर आ गया है। तो अब क्या तरीका हो सकता है? How can we grow more from the same land? हम लोग उसी ज़मीन से ज़्यादा से ज़्यादा खेती, ज़्यादा से ज़्यादा production कैसे कर सकते हैं? So in the kind of crops grown and facilities available, Palampur would resemble a village of western part of the state of Uttar Pradesh. तो अगर हम बात करते हैं कि भाई पालमपुर में किस तरह की ज़मीन है और वहाँ पर किन-किन चीज़ों की खेती होती है, तो ऐसे में हम लोग देखते हैं कि ये काफ़ी कुछ मैच करता है उत्तर प्रदेश के पश्चिमी भाग में एक गांव के बराबर में। आ, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के किसी भी गांव को अगर ले लें तो उसी के जैसा है Palampur. All land is cultivated in Palampur, no land is left idle. During the rainy season kharif farmers grow jowar and bajra. तो पालमपुर में जो ज़मीन है वो सारी की सारी ज़मीन खेती के लिए इस्तेमाल की जाती है। जो मतलब घरों के बाद, घर वगैरह के बाद जो ज़मीन बची है वो, वहाँ पर कोई भी ज़मीन अब खाली नहीं बची।
बारिश का सीजन होते ही, जैसे जून जुलाई का जो मौसम होता है, तो उसके बाद खरीफ क्रॉप की खेती होती है। किसान यहाँ पर ज्वार और बाजरा उपजाते हैं। These plants are used as cattle feed. It is followed by cultivation of potato between October and December. तो हम लोगों ने जो ज्वार और बाजरा की बात की, इन फसलों को यहाँ के किसान चारा के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं, गाय भैंस बकरियों को खिलाने के लिए। इसके बाद आता है समय अक्टूबर और दिसंबर का, जब यहाँ के किसान आलू की खेती करते हैं। And in the winter season rabi crops are grown, fields are sown with wheat. From the wheat produced, farmers keep enough wheat for the family's consumption and sell the surplus wheat at the market at Raniganj. अब जब बात आती है आ, आलू की खेती होने के बाद में, जाड़े के समय में, जाड़े के समय में ये रबी की खेती करेंगे, है ना, रबी क्रॉप उपजाएंगे, तो उसमें ये क्या उपजाएंगे, गेहूं उपजाएंगे। तो जब ये गेहूं की खेती करते हैं तो ये काफ़ी सारा गेहूं अपने परिवार के कंजम्पशन के लिए, साल भर परिवार को खिलाने के लिए जो गेहूं चाहिए उतना वो बचा करके रख लेते हैं और बाकी का सारा गेहूं ये रायगंज के मार्केट में बेच जाते हैं। अब एक और इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि a part of the land area is also devoted to sugar cane which is harvested once every year. यहाँ खेती की ज़मीन का काफ़ी कुछ हिस्सा जो है उन्होंने परमानेंटली छोड़ करके रखा हुआ है, फिक्स करके रखा हुआ है, वो है शुगर केन, गन्ने की खेती के लिए, जिसे ये साल भर में एक बार काटते हैं। Sugar cane in its raw form और as jaggery is sold to traders in Shahpur. और कई बार ये लोग शुगर केन से आ, गुड़ भी बनाते हैं, जिसे ये आसपास के व्यापारियों को शाहपुर में बेचते हैं। इसके अलावा ये शुगर केन को, गन्ने को उत्तर प्रदेश में जो चीनी मिलें अवेलेबल हैं उन्हें भी बेचते हैं। तो शुगर केन इनके लिए कैश क्रॉप भी है। मुझे ये भी मालूम है कि यूपी में कुछ एक इलाकों में पिछले सालों में मेंथा, पेपरमिंट, मिंट की भी खेती शुरू हुई है, उसे भी ये लोग कैश क्रॉप की तरह से इस्तेमाल करते हैं। So the main reason why farmers are able to grow three different crops in a year in Palampur is due to the well developed system of irrigation. तो बच्चों, अभी अभी हम लोगों ने जो पढ़ा कि क्या वजह है कि पालमपुर के किसान साल भर में तीन तीन फसलों की खेती कर पाते हैं, उसकी सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि उनके पास में एक वेल डेवलप्ड इरिगेशन सिस्टम है, सिंचाई के साधन बड़े अच्छे से अवेलेबल है।
यही वजह है। Electricity came early in to Palampur. Its major impact was to transform the system of irrigation. जब देश में इलेक्ट्रिफिकेशन का काम हो रहा था तो उन्हीं दिनों, शुरुआती दिनों में ही पालमपुर गांव में बिजली आ गई थी, जिसकी वजह से यहाँ के सिंचाई सिस्टम को काफ़ी ट्रांसफॉर्म किया गया और इसकी सुविधा बड़े स्तर पर खेत खेत पर अवेलेबल है। जैसे कि Persian wheels were till then used by farmers to draw water from the wells and irrigate small fields. पीछे के समय में ये लोग पर्शियन व्हील यूज किया करते थे, जिसके जरिए कुओं से पानी खींचा जाता था और कुओं में और कुओं से फिर छोटे छोटे खेतों में सिंचाई का काम होता था। People saw that the electric run tubewells could irrigate much larger area of land more effectively. तो ये बात तो आप भी बच्चे सोच ही सकते हैं कि जो इलेक्ट्रिकल ट्यूबवेल है वो कम घंटे में ज़्यादा पानी खींच सकता है और इसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा खेतों की सिंचाई हो सकती है। बिजली कम, आ, मेरा मतलब है मेहनत कम लगेगा, समय भी कम लगेगा। So the first few tubewells were installed by the government. Soon, however, farmers started setting up private tubewells. As a result, by mid 1970s, the entire cultivated area of 200 hectares was irrigated. तो ये तो बड़ी कमाल की बात है ना कि शुरुआती दौर में कुछ ट्यूबवेल सरकार के द्वारा लगाए गए और आगे चल कर के लोगों ने अपने अपने प्राइवेट ट्यूबवेल लगाने शुरू किए और उन्नीस सौ सत्तर के बीच में आते आते इस गांव का जो कल्टीवेटेड एरिया है 200 हेक्टेयर, वो पूरा का पूरा इरिगेशन, हाँ मतलब इस दायरे में आ गया कि हर जगह पर थोड़ी थोड़ी दूरी पर ट्यूबवेल अवेलेबल थे और कहीं भी सिंचाई की कोई दिक्कत इन्हें है नहीं। Not all villages in India have such high level of irrigation. So in that case we can say that Palampur is a standard village, model village. तो भारत के सारे गांव में अभी भी इतने ऊंचे दर्जे का इस तरह का इरिगेशन की सिंचाई की सुविधा उपलब्ध नहीं हुई है। Apart from the riverine plains, coastal regions in our country are well irrigated. In contrast, plateau regions such as the Deccan Plateau have low levels of irrigation. तो अगर हम लोग पूरे देश की बात करें तो जो नदी के साथ के समतल मैदान हैं वहाँ पर इरिगेशन की सुविधा होती है। इसके अलावा जो समुद्र तटीय इलाकों के आसपास में खेत होते हैं वहाँ पर सिंचाई की सुविधा होती है। लेकिन जो प्लेट्यू रीजन होता है, पठारी क्षेत्र होता है, जैसे कि अगर हम बात करें दक्कन प्लेट्यू की बात करें तो वहाँ पर सिंचाई की सुविधा हाई लेवल की नहीं होती। Of the total cultivated area in the country, a little less than 40% is irrigated even today. In the remaining areas, farming is largely dependent on rainfall. तो ये एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि हमारे पूरे देश में जो खेती की ज़मीनें हैं उसमें से लगभग 40% से कम जगहों पर ही सिंचाई की प्रॉपर सुविधा अवेलेबल है। बाकी का हिस्सा जो है, it is about 60%, वो अभी भी वर्षा पर, रेनफॉल पर ही डिपेंड करता है कि अगर अच्छी बारिश होगी तो सिंचाई होगी, अच्छी खेती हो पाएगी, नहीं तो नहीं हो पाएगी। To grow more than one crop, to grow more than one crop on a piece of land during the year is known as multiple cropping. It is the most common way of increasing production on a given piece of land. तो बच्चों ऐसा है कि अगर हम किसी खेत पर साल भर में अगर एक खेत एक फसल से ज़्यादा की उपज कर लेते हैं, एक फसल से ज़्यादा की खेती कर लेते हैं, तीन चार या दो, दो फसल उपजा लेते हैं, तो इसे हम कहते हैं मल्टीपल क्रॉपिंग। हम लोग पहले जान चुके हैं कि रबी की खेती कब होती है, खरीफ की खेती कब होती है। खरीफ की खेती गर्मियों में बारिश के मौसम में होती है और रबी की खेती जाड़े में होती है। तो दो फसल उपजा पाना ये तो एक कॉमन बात है। अगर दो से ज़्यादा फसल की खेती कर ली गई तो वो स्मार्ट किसान कहलाएगा और इसे हम मल्टीपल क्रॉपिंग कहेंगे। So it is the most common way of increasing production on a given piece of land. तो इस तरीके से हम लोग उस जवाब पर वापस पहुंचते हैं जिससे ये पता लगता है कि कैसे हम एक दिए हुए खेत पर ज़्यादा से ज़्यादा production कर सकते हैं, कैसे दो से ज़्यादा फसल उपजा करके। So all farmers in Palampur grow at least two main crops. Many are growing potato as the third crop in the past 15 to 20 years also. तो पालमपुर में जितने भी किसान हैं वे सब के सब किसान दो मेन क्रॉप उपजाते हैं और उसमें से ज़्यादातर किसान आजकल ऐसे भी हैं जो पीछे के 15 से 20 सालों में थर्ड क्रॉप, तीसरी फसल के तौर पर आलू की खेती कर रहे हैं। तो बच्चों ये जो लेक्चर हमारा चल रहा है इसका पार्ट टू मैं यहाँ पर ही पॉज करता हूँ, यहीं पर रोकता हूँ। इसके आगे के पॉइंट को हम लोग फिर अगले लेक्चर सेशन में कवर करेंगे, क्योंकि ये एक बड़ा चैप्टर है, काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस की जानी हैं और आप पहली बार पढ़ रहे हो economics. So we will have to talk a lot. हम लोगों को काफ़ी सारी बातें करनी होगी। We will have to discuss in detail each and every aspects of Palampur, each and every aspect of economics. So it will take time. तो आपको बोर नहीं होना है। You have to remain curious, curious and you have to remain interested about the subject whatever I am going to discuss. ठीक है, तो आपको ध्यान से सुनना है। आप इसमें से काफ़ी सारी चीज़ों को अपनी ज़िंदगी के साथ में, अपने गांव के साथ में, अपने शहर के साथ में जोड़ करके दे सकते हैं। अर्थशास्त्र इसी के बारे में तो है, economics इसी चीज़ के बारे में है। तो ठीक है बच्चों, हम लोग इस चैप्टर के लेक्चर सेशन 3 में भी मिलते हैं, फिर हम लोग आगे की चीज़ें कंटिन्यू करते हैं। Take care.